जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि जो पांचवें स्तर की आत्माएं होती हैं वो स्वयं ही मार्गदर्शक आत्माएं होती हैं। तो यहाँ पर भी जिस पांचवें स्तर की आत्मा का सम्मोहन सेशन चल रहा है, उस आत्मा ने भी ये बात क्लियर करी, साफ साफ लफ्जों में बताई कि वो स्वयं आत्मा लोक से कुछ अन्य आत्माओं के समूह के मार्गदर्शन का कार्य कर रही है। अब इस बात को समझिए कि हम लोगों के लिए, हम आत्माओं के लिए अपने कार्मिक अकाउंट्स को फिनिश करना कितना ज़रूरी है। ये आत्मा जो कि स्वयं पांचवें स्तर की आत्मा है, जो कि स्वयं एक मार्गदर्शक आत्मा है, लेकिन उसने भी इस धरती पर अपने कार्मिक अकाउंट्स को फिनिश करने के लिए जन्म लिया। यानी एक ही समय पर वो यदि मार्गदर्शक का अन्य आत्माओं के लिए मार्गदर्शक का रोल प्ले कर रही है तो साथ ही साथ इस धरती पर जन्म लेकर अपने कार्मिक अकाउंट्स भी फिनिश कर रही है। तो यदि हम ये चाहते हैं कि हमारा इस धरती पर पुनर्जन्म का चक्र समाप्त हो जाए तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने कार्मिक अकाउंट्स को फिनिश करें, उन्हें एटलीस्ट कम से कम पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करें, क्योंकि चाहे आत्मा पांचवें स्तर पर पहुंच चुकी है तो भी उसे अपने कार्मिक अकाउंट फिनिश करने के लिए धरती पर जन्म लेने की ज़रूरत महसूस हुई।
जो पांचवें स्तर की आत्माएं हैं जो इस पृथ्वी पर जन्म ले, लेती हैं, उन्हें दो प्रकार की भूमिकाएं अदा करनी पड़ती हैं। पहले तो वो अपने जो पुनर्जन्मों में जो उनके अधूरे कार्य रह गए हैं उन्हें पूरा करने के लिए, अपने अकाउंट्स फिनिश करने के लिए वो जन्म लेती हैं, और दूसरे वो एक अजन्मी अवस्था में दूसरों की सहायता करती हैं, यानी मार्गदर्शक का रोल प्ले करती हैं। और इस महिला माध्यम ने मार्गदर्शक के रूप में जो अपना नाम बताया है, उसने बताया कि वहाँ मार्गदर्शक के रूप में उसे थीस के नाम से जाना जाता है।
मैंने पहले भी ये बात क्लियर करी थी, जैसे समुंदर से पानी निकालते हैं, बाल्टी में निकालते हैं, तो बाल्टी का पानी अपने आप में संपूर्ण है, वो उसके टुकड़े नहीं हो गए हैं। पानी को हम ग्लास में निकालते हैं तो ग्लास का पानी अपने आप में संपूर्ण है, उसके टुकड़े नहीं हो गए हैं। इसी प्रकार से जब एक ही पांचवें स्तर की आत्मा मार्गदर्शक का रोल प्ले कर रही है, धरती पर भी जन्म ले रही है और मार्गदर्शक का रोल भी प्ले कर रही है, तो ये नहीं समझना चाहिए कि उस आत्मा का विभाजन हो गया है।
यहाँ पर डॉक्टर न्यूटन कहते हैं कि क्या तुम मानती हो कि आत्मा लोक शिक्षा का मुख्य केंद्र है? इस पर माध्यम का जवाब था कि यहाँ तो मूल्यांकन और विश्लेषण का केंद्र है। मतलब हम जो जीवन जी के आए हैं, जो हमने सीखा है, उसका एक तरह से मूल्यांकन होता है, विश्लेषण होता है और यहाँ आत्माएँ आराम भी करती हैं। आगे उससे डॉक्टर पूछते हैं कि तुम एक स्त्री के रूप में भूलोक पर इस समय मेरे साथ हो, तो क्या जो तुम्हारी छात्र आत्माएँ हैं तुम उनके, उन सदस्यों के संपर्क में भी हो? तो इस पर उसका जवाब था हाँ। इस सेशन के दौरान बहुत बार ऐसा भी हुआ कि डॉक्टर न्यूटन काफ़ी कुछ पूछना चाह रहे थे, लेकिन वहाँ से कोई जवाब नहीं आ रहा था। और यदि जवाब आ भी रहा था तो सिर्फ ये जवाब आ रहा था कि मैं यह सब बताने में असमर्थ हूँ। चूँकि ये एक पांचवें स्तर की आत्मा है और जो कि स्वयं में मार्गदर्शक आत्मा है, इसके द्वारा बहुत गहरी जानकारी को हासिल किया जा सकता था, जो कि प्रारंभिक स्तर की आत्माओं से नहीं हासिल की जा सकती। लेकिन यहाँ कहीं कोई रुकावट महसूस हो रही थी। यहाँ डॉक्टर न्यूटन को बार बार महसूस हो रहा था कि पूर्ण पूर्णतया आसान था उस महिला माध्यम को अपने उस सम्मोहन सम्मोहन के द्वारा उसे उस आत्मालोक में ले जाना, लेकिन उससे जानकारी प्राप्त करने में बहुत रुकावट उत्पन्न हो रही थी। और ऐसा कई बार महसूस हो रहा था कि शायद उसका मार्गदर्शक या स्वयं न्यूटन के मार्गदर्शक नहीं चाहते कि इस विषय में और अधिक गहराई से कुछ जाना जाए। जब डॉक्टर न्यूटन को ये बात अधिक महसूस होने लगी, ये रुकावट अधिक महसूस होने लगी, तो उन्होंने एक तरह से अपनी महिला माध्यम के मार्गदर्शक कुमारा से परमिशन मांगने की कोशिश करी। उन्होंने कहा कि कृपया करके मुझे आपकी छात्रा से वार्तालाप करने की मंजूरी दीजिए। और उन्होंने कहा कि मेरे मिशन का उद्देश्य लोगों को आत्मा की प्रकृति के बारे में बताना, उनके आत्मिक ग्रह के बारे में बताना है, ताकि वो मृत्यु के भय से बाहर निकल सकें। और मैं चाहता हूँ कि कृपया आप मेरे इस उद्देश्य में मेरी सहायता कीजिए। और इस पर जो वह वह महिला माध्यम थी, उनकी तरफ से जो जवाब आया वो एक अजनबी आवाज़ में आया। क्योंकि वो एक अजनबी आवाज़ में जवाब आया था, वो आवाज़ नहीं थी जो उस महिला माध्यम जिस आवाज़ में अभी तक बात कर रही थी, वो एक अजनबी जैसी आवाज़ थी। तो ये समझा जा सकता है कि ये आवाज़ शायद उसके मार्गदर्शक कुमारा की थी। और वहाँ से उत्तर आया कि हम दोनों तुमसे बात तो ज़रूर करेंगे, लेकिन अपनी इच्छा अनुसार। और इस उत्तर से ये बात स्पष्ट हो गई कि यदि डॉक्टर न्यूटन इन दोनों मार्गदर्शकों की सीमाओं का उल्लंघन करते हैं तो उन्हें उत्तर प्राप्त नहीं होगा।
जिस महिला माध्यम को इस समय सम्मोहित किया जा रहा था, चूँकि वो स्वयं एक मार्गदर्शक आत्मा है, इसलिए डॉक्टर न्यूटन ने उससे एक प्रश्न पूछा जो कि जिसका आंसर सिर्फ उसी महिला माध्यम के थ्रू मिल सकता था, कोई अन्य आत्मा इसका उत्तर नहीं दे सकती। उन्होंने उससे पूछा कि यदि जो आपकी छात्र आत्माएँ हैं, यानी जिनके मार्गदर्शक की जिम्मेवारी आपके ऊपर है, वो यदि आपसे सहायता चाहें तो वो किस प्रकार आपसे संपर्क कर सकती हैं?
बहुत देर बाद माध्यम के द्वारा इस सवाल का जवाब आया, सबसे पहले तो उन्हें अपने मन को शांत करना होगा और फिर अपने वातावरण से दूर अपने ध्यान को ले जाना होगा। यानी यदि हम अपने मार्गदर्शक से सहायता चाहते हैं तो हमें अपने मन को जहाँ तक हो सके विचारों की तीव्रता को कम करके, अपने मन को शांत करके आसपास के वातावरण से अपना ध्यान दूर ले जाना होगा। इस पर डॉक्टर का प्रश्न था कि वो ऐसा कैसे कर पाएँगे। इस पर माध्यम का जवाब था, शांति के द्वारा, अपने अंतरात्मा में पहुंचकर, अपनी आंतरिक आवाज को दृढ़ बनाकर। उन लोगों को अपनी आंतरिक चेतना को बढ़ाना होगा ताकि मैं उनके केंद्रीय विचार में आ जाऊँ। केंद्रीय विचार में आ जाऊँ यानी जब उनका अवचेतन मन जागृत हो, जब मार्गदर्शक अवचेतन मन के द्वारा कोई विचार, कोई सकारात्मक ऊर्जा उन तक पहुँचाने की कोशिश करे, तो उनका मन ऐसी शांत अवस्था में हो कि वो उस विचार को फौरन पकड़ पाएं, उस ऊर्जा को फौरन महसूस कर पाएं।
यानी जो आत्माएँ अपने मार्गदर्शक से संपर्क करना चाहती हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो अपनी उस दिक्कत से ऊपर उठें और अपने मन को बहुत शांत रखते हुए अपने मार्गदर्शक से संपर्क करने की, उससे सहायता मांगने की कोशिश करें। क्योंकि यदि वो अपने मन को शांत रख पाएंगे, तभी जब उनके मार्गदर्शक द्वारा उन्हें उपचार पहुंचाया जा रहा है, उन्हें एक समस्या का समाधान पहुंचाया जा रहा है, तो वो उसे ग्रहण करने के योग्य होंगे। अब यहाँ पर अपने मन को शांत रखकर अपने मार्गदर्शक से सहायता प्राप्त करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि मार्गदर्शक भी कहीं ना कहीं आपसे संपर्क ही तभी कर पाता है जब आपका मन शांत अवस्था में है। यही कारण है कि जब रात्रि में थोड़ा मन शांत अवस्था में होता है, अवचेतन मन जागृत अवस्था में होता है, उसी समय पर हमारे मार्गदर्शक हमसे अधिक संपर्क कर पाते हैं। इस बात को थोड़ी डिटेल में ये ये इस महिला माध्यम ने समझाया है, क्योंकि ये स्वयं एक मार्गदर्शक आत्मा है, तो इसने जो
एक मार्गदर्शक की स्थिति को समझाया है, उसकी कार्य प्रणाली को समझाया है, उसमें काफ़ी गहराई है। डॉक्टर ने उससे पूछा, जब आत्मिक मार्गदर्शक को पुकार लगाती हैं आत्माएँ, तब तुम क्या करती हो? मतलब एक मार्गदर्शक के रूप में तुम क्या करती हो? माध्यम का जवाब था, स्थिरता से एक निरीक्षक के रूप में समस्या की गंभीरता का पता लगाते हैं। मतलब वो व्यक्ति जो हमें आवाज़ लगा रहा है वो सही मायनों में कितना गंभीर है, और उस समस्याग्रस्त विचार से मिलकर हल्के से मन को स्पर्श करते हैं, यानी अवचेतन मन को थोड़ा जागृत करने की कोशिश करते हैं। आगे डॉक्टर ने उससे कहा कि कृपया इस बात को और विस्तृत तरीके से समझाइए। आगे माध्यम ने जवाब दिया कि जब कोई व्यक्ति पीड़ा में होता है तो उसके विचारों की जो धारा होती है वो अक्सर अशांत होती है। आप देखते होंगे कि जब आप मुश्किल में होते हैं तो एक साथ एक साथ बहुत सारे गलत विचारों को आप क्रिएट कर रहे होते हैं, यानी आप अशांत अवस्था में होते हैं। और जब व्यक्ति खुद अशांत अवस्था में है तो मार्गदर्शक द्वारा यदि सहायता मिल भी रही हो तो उसे ऑब्जर्व कर पाना उसके लिए बहुत मुश्किल होता है। उसने आगे बताया कि मुझे इस चीज़ में कुमारा की तरह दक्षता हासिल नहीं है, यानी वो स्वयं को कुमारा से निचले स्तर का मार्गदर्शक मान रही है और कह रही है कि वो इतनी इतनी अच्छी मार्गदर्शक नहीं है जितना कि कुमारा। वो विचारों को इतनी गहराई से समझकर अवचेतन मन तक अपना सकारात्मक ऊर्जा को नहीं पहुंचा पाती जितना कि कुमारा। किसी की भी बड़ी सूक्ष्मता के साथ प्रवेश करना चाहिए, यानी किसी के भी मन में बड़ी सूक्ष्म सूक्ष्मता के साथ प्रवेश करना चाहिए। और जब वो अपनी अधिकतम ग्रहणशीलता में है उस वक्त का इंतज़ार करना चाहिए, यानी जब वो आत्मा, पुकार लगाने वाली आत्मा सबसे ज़्यादा ऑब्जर्व करने की स्थिति में है, उस सकारात्मक ऊर्जा को, भेजे गए संदेशों को समझने की स्थिति में है, उस स्थिति तक इंतज़ार करना पड़ता है मार्गदर्शक आत्मा को। क्योंकि जो संवाद भेजने वाले होते हैं, यानी आत्माएं जो आवाज़ लगा रही हैं, वो उन सबका स्तर समान नहीं होता। इसी प्रकार जो निरीक्षकों की क्षमताएं हैं उनमें भी विभिन्नता होती है, यानी जो मार्गदर्शक है उनका स्तर भी विभिन्न होता, अलग-अलग होता है, और जो आत्माएं हैं जो संपर्क करने की कोशिश कर रही हैं उनकी भी स्तर अलग-अलग होता है। यदि मेरे ग्रुप की कोई आत्मा, यानी मार्गदर्शक के रूप में उसकी जो छात्र आत्मा है, किसी प्रकार के संकट में है और वो यदि भारी मात्रा में गलत विचारों की ऊर्जा को उसकी तरफ भेजती है तो वह चौकस हो जाता है, यानी मार्गदर्शक चौकस हो जाता है लेकिन इसके साथ साथ ये भी होता है कि जो व्यक्ति एक गलत ऊर्जा को बार बार क्रिएट कर रहा है, वो भी स्वयं में शक्तिहीन हो गया है। उसने भी एक तरह से अपने अवचेतन मन का दरवाज़ा लॉक कर दिया है। किसी निरीक्षक के लिए यह जानना एक बहुत बड़ी चुनौती होती है कि कब और कैसे उसे संदेश भेजना है, यानी अपनी अपनी जो छात्र आत्मा है उसके कल्याण के लिए उसे कैसे और कब संदेश भेजना है। और ख़ास तौर पे जब कोई व्यक्ति तुरंत जिसे राहत की ज़रूरत होती है, उस समय वो उन संदेशों को प्राप्त करने की उचित अवस्था में होता ही नहीं है। यानी कि जिस समय सबसे ज़्यादा हम मार्गदर्शक को आवाज़ लगा रहे होते हैं, उस समय हमारी मन की स्थिति ऐसी होती ही नहीं है कि हमारा मार्गदर्शक हम तक सकारात्मक विचार पहुंचाए और हम उसे ऑब्जर्व कर लें। यहाँ पे मार्गदर्शक ने अपना भी एक्सपीरियंस बताया। उसने कहा कि शुरुआत में जब संदेश भेजे जाते थे उसे आत्माओं के द्वारा, तो वो बगैर उन विचारों के साथ कोई तालमेल बैठाए बहुत तेज़ी से सहायता करने के लिए जाना चाहता था। मतलब थीस अपने विषय में बता रही है। लेकिन जब कोई व्यक्ति किसी तीव्र संताप की अवस्था में होता है, उस समय वह उस तक नहीं पहुँच पाता था। जब मन अस्त व्यस्त होता है, तब उसकी जो वैचारिक ऊर्जा है, हमारे विचारों द्वारा जो ऊर्जा जो ऊर्जा निकल रही है, वो भी बहुत अस्त व्यस्त होती है। वो बिखरी हुई होती है, वो फोकस्ड नहीं होती है, वो केंद्रित नहीं होती है। और जब तक वो केंद्रित नहीं होती है, तब तक मार्गदर्शक के लिए भी सहायता करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो उसके अवचेतन मन में प्रवेश, अपनी ऊर्जा का प्रवेश नहीं करवा पाते हैं। इस पर डॉक्टर न्यूटन का प्रश्न था, क्या उन छात्र आत्माओं को एहसास हो जाता है कि मार्गदर्शक उनसे संपर्क करने की कोशिश कर रहा है? इस पर माध्यम का जवाब था कि ये एक बहुत एक मधुर मिलन के जैसा होता है। यानी जब एक मार्गदर्शक अपनी आत्मा को एक सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करा रहा है, तो ये एक मधुर सकारात्मक मिलन के जैसा होता है। मैं तो मन में विचारों को रोपित सा कर देता हूँ। रोपित सा कर देता हूँ मतलब एक बहुत कल्याणकारी शुभ समस्या के समाधान वाला विचार वो रोपित हो जाता है अवचेतन मन में। जब आपको मार्गदर्शक के द्वारा सहायता मिलती है तो जिस भी आप समस्या में हैं उसका हल एक विचार के माध्यम से आपके मन तक पहुंचा देते हैं मार्गदर्शक, जिसे हम कहते हैं हमारे मन से आवाज आई, हमें अंतर अंतर से प्रेरणा मिली।
और ये कार्य उन्हें बहुत शांति मतलब शांति भी प्रदान करनी है और साथ ही साथ एक बहुत सकारात्मक कल्याणकारी विचार भी उस आत्मा के मन तक पहुंचाना है। ये कार्य है मार्गदर्शक का। अब ये याद रखिएगा कि उस विचार को कार्यान्वित करना, कर्म में परिवर्तित करना आत्मा का कार्य है। यहाँ पर माध्यम ने, जो कि स्वयं निचले स्तर की मार्गदर्शक आत्मा है, अपने विषय में, मतलब एक एक कनिष्ठ दर्जे के मार्गदर्शक के विषय में बताया। लेकिन जब डॉक्टर न्यूटन ने कुमारा, जो कि एक उच्च स्तर की मार्गदर्शक आत्मा है, जो कि स्वयं इस महिला माध्यम की भी मार्गदर्शक है, उसकी गतिविधियों के बारे में जानने की कोशिश करी तो वह कोशिश बेकार गई। और इस महिला माध्यम ने अपने मार्गदर्शक कुमारा के विषय में अधिक कुछ भी नहीं बताया। यहाँ पे डॉक्टर न्यूटन ने एक बात और कही है कि जो जो पाठक वैज्ञानिक तरीके से बात को समझने की तरफ रुझान रखते हैं, उन्हें मैं एक बात जोर देकर कहना चाहूँगा कि जब भी कोई माध्यम इस आत्मालोक के विषय में, सृजन के बारे में कोई जानकारी देता है तो उसके संदर्भ रूप भूलोक के विज्ञान पर आधारित नहीं होता है। यानी आप बहुत ज़्यादा भूलोक के विज्ञान के साथ उनकी बातों का एक तुलनात्मक अध्ययन नहीं कर पाते हैं। इसलिए मुझे जो भी जानकारी दी जाती है, मैं उसका बेहतर से बेहतर अर्थ निकालने का और अधिक बात को माध्यम के द्वारा कुदेरने का कोशिश करता हूँ। मेरी अगली वीडियो ये मार्गदर्शक आत्माएँ किस प्रकार सृजन करती हैं, इस पर ही आधारित है। इससे पूर्व भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें, जिसका टाइटल था कि पेड़ पौधे और जीव जंतुओं में चेतना का स्तर कम क्यों होता है। इस वीडियो पे बहुत से नेगेटिव कमेंट्स आए थे क्योंकि इसमें ये बात कही गई थी कि इन उच्च स्तरीय सिद्ध आत्माओं के द्वारा सृजन का कार्य हो रहा है। यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर करना चाहूँगी कि जब आप इस आध्यात्मिक यात्रा में जितनी गहराई से आप आगे बढ़ते जाएंगे, बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे आएंगे जहां आपके पुराने बिलीफ्स हिलेंगे। मैं स्वयं की बात करूं तो इसी ये ये जो मेरी यूट्यूब की जर्नी है ना, इसी में शुरुआत में जिन अपनी पुरानी वीडियोस में मैंने जिन विचारों पर बल दिया है, वक्त गुजरने के साथ साथ मैंने अपने ही उन विचारों को, उन्हीं उन्हीं विचारों में बदलाव महसूस किया है। वही वही मुझे कई बार मुझे लगा कि नहीं, ये ऐसे नहीं है, ये विचार इस प्रकार है, ये मैंने गलत कहा है, मेरे साथ स्वयं हुआ है। तो आप भी जब इस यात्रा में आगे बढ़ेंगे तो बहुत बार ऐसे पॉइंट्स आएंगे जिनके लिए आप ये बोलेंगे कि नहीं, ये कैसे संभव है। आप देखिए कि अनेकों अनेकों फूलों की भी कितनी प्रजातियां हैं, कितने रंग रूप हैं, कितनी खुशबुएं हैं, हर हर फूल अपने आप में बहुत खूबसूरत है, अलग है।
सिर्फ यदि एक एक मछली की जाति की बात की जाए तो उसके अंदर कितनी प्रजातियां हैं। सिर्फ एक मछली, मछलियों की ही आगे हजारों में प्रजातियां होंगी। फूल एक है, फूलों की ही आगे अनेकों अनेकों प्रजातियां हैं। इतनी कि आप अपना पूर्ण जीवन लगा दे तो भी उनके ऊपर रिसर्च आपकी खत्म नहीं होगी। तो इनका सृजन किसने किया, किस प्रकार किया, इनमें चेतना का स्तर कम क्यों रहा? और जब यहाँ पे सृजन की बात की जा रही है तो इस बात को समझिए कि यहाँ प्राण फूकने की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे उस भारी खोल की बात की जा रही है। उस बाहरी रूप को किस प्रकार ये सिद्ध आत्माएं, क्योंकि आप चौथे और पांचवें दर्जे की आत्माओं को साधारण मनुष्य आत्माओं की कैटेगरी में मत रखिए। ये सवाल जो आपके मन में उत्पन्न होता है ना कि नहीं कर सकती हैं आत्माएं, सृजन नहीं कर सकती, तभी उत्पन्न होता है जब आप आत्माओं का मतलब लगाते हैं ये हमारे इंसान, आम आम इंसान। लेकिन यहाँ पर जिन आत्माओं ने सृजन किया है वो आम इंसान नहीं है, वो चौथे पांचवें दर की दर्जे की आत्माएं हैं, सिद्ध आत्माएं हैं। यहाँ उनके उनके द्वारा सृजन की बात की गई है और सृजन भी प्राण फूकने की बात नहीं की गई है। सृजन में भी उनका एक भारी ढांचा उन्होंने तैयार किया है, उसकी बात की गई है। इसी विषय में मैंने एक वीडियो बनाई है और आगे फिर इसी, ये जो मार्गदर्शक है, आत्मा है, आगे ये स्वयं भी इसी विषय पर प्रकाश डाल रही हैं, तो मेरी अगली वीडियो भी इसी विषय पर होने वाली है। और मैं आपसे कहना चाहूँगी कि जब आप आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़ेंगे तो बहुत सारे आपके पुराने बिलीफ्स हिल सकते हैं। हमें खुले मन से हर विचार का स्वागत करना होगा। यदि गलत लगे तो कोई बात नहीं है, आप उसे गलत कहिए, लेकिन अगर आप रूढ़िवादी तरीके से एक जिद की तरह एक विचार को ही सही मानते हैं, सिर्फ इसलिए सही मानते हैं क्योंकि आपने बचपन से वह विचार सुना है, तो आप में और एक रूढ़िवादी इंसान इंसान में क्या फ़र्क है? आप किस प्रकार अपनी आध्यात्मिक उन्नति को आगे कर पाएंगे? तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक आप अपने विचारों में, मैंने आपको बताया ना, स्वयं मेरी इस यात्रा में मेरे अनेकों अनेकों विचार हैं जो वक्त के साथ परिवर्तित हुए हैं, उनमें मुझे बहुत सारे विचारों में बहुत परिवर्तन मैंने महसूस किया है। और जैसे जैसे यह यात्रा आपकी आगे बढ़ेगी, ऐसी स्थिति भी उत्पन्न होगी कि जो विचार आज आपको परेशान करते हैं, एक सेकंड में, एक पल में जब आपका मन शांत अवस्था में होगा, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस बता रही हूँ, आपके मन में कौंध जाएगा उस समस्या का समाधान।
वो विचार जो आपको परेशान कर रहा है उसका समाधान एक सेकंड में कौंध जाएगा और आप खुद भी हैरान रह जाएंगे कि ये वो चीज़ थी जिसके बारे में मैं कभी बहुत सोचा करता था और जिसे मैंने अब छोड़ दिया था, जिसके विषय में मैंने अब चिंतन मनन छोड़ दिया था, अचानक से सोल्यूशन निकल के सामने आया। ये मेरे साथ बहुत बार हुआ है। बहुत सारी बातें जिनके अर्थ समझ नहीं आए, जो सही नहीं लगी, पहले बड़ा सोचा विचारा, फिर उन्हें एक साइड में रख दिया और अचानक से महीनों बाद अचानक से उसी चीज का हल मन में एक सेकंड में कौंध गया और फिर ये विचार मन में आया कि ये अचानक से विचार मन में आया ही कैसे, ये इतनी इतनी ये इस ये पॉजिटिव सोच मेरी बनी ही कैसे, ये इतनी मेरे को ये सवाल जिसका हल नहीं मिल रहा था एक क्षण में उसका हल मुझे मिल गया, ये कैसे। ऐसी स्थितियां भी आपके समक्ष उत्पन्न होंगी जैसे जैसे आप इस यात्रा में आगे बढ़ेंगे। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परमधाम में स्थान प्राप्त करें। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि जो पांचवें स्तर की आत्माएं होती हैं वो स्वयं ही मार्गदर्शक आत्माएं होती हैं। तो यहाँ पर भी जिस पांचवें स्तर की आत्मा का सम्मोहन सेशन चल रहा है, उस आत्मा ने भी ये बात क्लियर करी, साफ।